Hello friends, study basic 247 में आपका स्वागत है। एक बार फिर से हाजिर हैं surds and indices की एक और वीडियो लेकर। आज हम इस topic का पार्ट थ्री डिस्कस करेंगे, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के अंत तक। और हाँ, अगर आप लोग ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि देखिए लिखा हुआ है, find the value of root one plus root one plus root one, और ये इनफाइनाइट तक है, ठीक है। और हमें इसकी वैल्यू बतानी है, यानी मान बताना है। तो इस क्वेश्चन को बताने से पहले हम आपको एक कॉन्सेप्ट सिखाते हैं, या कह सकते हो एक ट्रिक बताते हैं, और वो ट्रिक कैसे आई है वो पहले एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है, जिससे कि आप लोग समझ सकें, क्रिस्टल क्लियर हो सके। यानी root a plus root a plus root a plus dot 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 infinite तक अगर, ठीक है, तो इसका जो आंसर आता है वो हमेशा जो आएगा वो under root four a plus one plus one by two, ठीक है। और अगर हम यही कहते हैं कि root a minus root a और minus root a minus root a ऐसे इनफाइनाइट तक अगर जा रहा है तो इसका जो आंसर आएगा वो root four a plus one minus one by two, इस तरीके से इसका आंसर आता है। मतलब ये एक हिसाब से कह दीजिए आपका लिए, आपके लिए फार्मूला है। इवन ये भी आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, मैं इससे भी छोटी ट्रिक बताऊंगा, लेकिन पहले जानते हैं कि ये ऐसा क्यों होता है। तो देखिए, आप देखिए, जैसे ये अगर मैं पहले एग्जाम्पल्स को लेता हूँ, जैसे root a plus root a plus root a लिखा हुआ है, अगर मैं इसको एक्स मान लेता हूँ, तो अगर मैं आपसे कहूँ कि ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये भी तो अपने आप में एक्स है। अगर हम एक रूट ए निकाल भी लेते हैं या बाहर भी कर देते हैं तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, वो रूट यानी एक्स रहने वाला है, यानी अगर मैंने पूरे को एक्स मान लिया था, ठीक है। तो इसको अगर मैं लिखूं तो मैं ये लिख सकता हूँ x is equal to under root a plus x, बिल्कुल लिख सकते हैं। फिर मैंने बताया कि अगर जैसे मुझे ये रूट हटाना है, ठीक है, रूट हटाना है तो मैं दोनों तरफ स्क्वायर कर दूंगा, मतलब मैं इधर भी स्क्वायर कर दूंगा और मैं इधर भी स्क्वायर कर दूंगा, ठीक है। मैंने दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया तो देखा मुझे क्या मिला, x square is equal to a plus x, ठीक है। अब इनको एक साथ ले आओ तो क्या हो जाएगा, x square minus x minus a is equal to zero. तो आपको पता है कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए अगर हम आपसे पूछें कि रूट्स जानने के लिए क्या फार्मूला होता है, तो आपने पढ़ रखा होगा श्रीधराचार्य का फार्मूला क्या था, x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ठीक है? ये I am sure आप लोगों को पता होगा। भी कोफिशिएंट वन है, इसका भी कोफिशिएंट वन है और ये ए है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखूं तो ए की वैल्यू यहाँ से देखिए क्या है, वन है, बी की वैल्यू यहाँ से क्या है, माइनस वन है और सी की वैल्यू क्या है, माइनस ए है। और इसमें अगर मैं पुट कर दूँ तो देखिए यहाँ माइनस बी है, माइनस बी मतलब माइनस माइनस प्लस यानी वन आ जाएगा, ठीक है, प्लस माइनस आप लगा दीजिए। अब यहाँ पर under root b square minus four a c है, तो बी स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे यानी माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही रह जाएगा। और यहाँ पर फोर को ए से मल्टीप्लाई कराओगे तो वन है तो फोर वन जा फोर और ये सी, तो ये जो आएगा क्या आएगा अंदर, फोर ए प्लस वन हो जाएगा और नीचे टू ए है, ए की वैल्यू वन है तो टू वन जा टू यानी टू आ जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि one plus minus under root four a plus one आया, ठीक है। तो इसी के दो रूट्स हैं, ये जो under root a plus plus अगर है तो यानी ये पॉजिटिव इंटीजर रहेगा, तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, one plus under root four a plus one by two लिख सकते हैं, जो कि यहाँ लिखा है। और जब माइनस का साइन रहेगा तो ये हम साइन माइनस वाला ले लेंगे, यानी one minus under root four a minus one by two, ठीक है। तो चलिए पहले इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसमें मैं और कुछ कंडीशन बताता हूँ। तो जैसा कि अभी मैंने बताया कि x is equal to under root a plus under root a plus under root a plus dot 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 infinite तक अगर होता है तो क्या हो जाएगा, under root four a plus one और प्लस वन बाय टू। यही चीज़ अगर माइनस में होगी, यानी उसको अगर मैं y मान लूँ तो क्या हो जाएगा, under root a minus under root a minus under root a minus dot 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 infinite तक, तो वो हो जाएगा under root four a minus plus one minus one by two. इसका आप, आप देखिए, अगर मैं इसको सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, यानी अगर मैं इसको सब्ट्रैक्ट करता हूँ, यानी डिफरेंस अगर इन दोनों का देखूँ x माइनस वाई, तो क्या आएगा, तो हम देखेंगे जैसे यहाँ पे x क्या है, तो x है root four a plus one plus one by two, और यहाँ पर माइनस लगा देंगे, ये कितना है root four a plus one, ये अंदर माइनस मल्टीप्लाई होकर के क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा बाय टू, ठीक है। अब क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है इसलिए मैंने डायरेक्ट कर दिया है, तो यहाँ पे हम नीचे अगर टू लिख दें तो हम यहाँ पे देखेंगे ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस है और ये प्लस है, आपस में कैंसिल आउट होके यहाँ पे प्लस वन प्लस वन यानी टू बचेगा, तो x minus y is equal to one आया। इसी तरीके से अगर इसका रिजल्ट आप देखेंगे तो अगर मैं इसको x इंटू वाई करूँगा, यानी अगर इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो a आएगा, मतलब यही वैल्यू वापस आ जाएगी, ठीक है। तो यही आपकी ट्रिक बन जाती है। तो ट्रिक क्या बनती है वो अभी आगे आने वाले क्वेश्चंस में बताएँगे हम कि कैसे ट्रिक को यूज करोगे और ये क्यों वो उस तरीके से हम उसको यूज करते हैं। तो उसके पीछे रीजन ये है कि x minus y is equal to one और x into y is equal to a. Actually ये होता क्या है, ये दो फैक्टर ऐसे आपको बताने होंगे, बनाने होंगे जिस तरीके से अगर क्वेश्चन दिया रहेगा जिसका डिफरेंस वन हो और अगर हम मल्टीप्लाई करें तो यही आए, ठीक है। ऐसे दो नंबर्स हमें जानने होंगे। तो अगर प्लस होगा तो यानी x देखो, x के प्लस के लिए है और y माइनस के लिए, तो अगर प्लस प्लस दिया हुआ है तो आप यानी जो ग्रेटर वैल्यू है वो यूज करोगे, और अगर माइनस माइनस दिया है तो इस जो स्मॉलर वैल्यू हो वो यूज करोगे। चलिए हम क्वेश्चन पे चलते हैं। जैसे इस क्वेश्चन के बारे में बात कर रहा था तो ये क्वेश्चन तो आपको डायरेक्ट ऐसे ही लगाना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है ये इनफाइनाइट तक जा रहा है। तो अगर मैं इसको x कंसीडर कर लूँ, वही चीज़ है, तो यहाँ पर अगर इसको मैं लिख सकता हूँ कि x is equal to under root one plus x, ठीक है। दोनों साइड अगर मैं स्क्वायर कर देता हूँ तो क्या हो जाएगा, x square is equal to one plus x, इसको फिर से एक साइड ले आएँगे तो x square minus x minus one is equal to zero, ये हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम वही श्रीधराचार्य का फॉर्मूला लगाएँगे, कौन सा, x is equal to यानी जो रूट जानना होता है तो क्या होता है, minus b plus minus under root b square minus four a c by two a, यही फॉर्मूला हम लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे क्या है, ए की वैल्यू हम लिख लेते हैं, ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू यहाँ से माइनस वन है और सी माइनस वन है, ठीक है। अब यहाँ पे देखें माइनस बी है तो ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी प्लस का प्लस माइनस नीचे अंदर क्या आ जाएगा, यानी माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो वन आएगा, और यहाँ पे माइनस है लेकिन ये अंदर इससे मल्टीप्लाई होगा यानी सी से, तो क्या हो जाएगा, अल्टीमेटली प्लस हो जाएगा। तो one plus four by two, तो टू ए है और ए की वैल्यू वन है, ठीक है, तो टू वन जा टू ही रह जाएगा। यानी इसको फर्दर देखें तो ये अंडर रूट में क्या हो गया, one plus minus under root five by two आ गया, ठीक है। तो यानी x की दो वैल्यू हो गई, यानी one plus under root five by two और एक हो गया one minus under root five by two. तो अगर इसको सॉल्व करोगे तो इसका जो आंसर आएगा यानी एक का वन पॉइंट सिक्स टू आएगा और दूसरा जो आएगा इस वाले को अगर सॉल्व करते हैं तो माइनस जीरो पॉइंट सिक्स आएगा। तो हमें यहाँ इससे आंसर सीधा सीधा पता चल रहा है कि x की जो वैल्यू होगी वो एक से दो के बीच में होगी। देखिए यहाँ से वन से ज़्यादा है, ठीक है, और यहाँ पर ये वन से कम है, तो एक से दो के बीच में होगी, ये हमें पता चल जा रहा है क्योंकि सारी की सारी पॉजिटिव वैल्यू है, तो यहाँ पे माइनस जीरो पॉइंट सिक्स हम ले नहीं सकते। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसे ये क्वेश्चन देखिए, इसके लिए मैंने बताया था कि x minus y is equal to a X minus y is equal to one और x into y is equal to a होना चाहिए, ठीक है? अब देखिए यहाँ पे जैसे under root six root six root six ऐसे है इनफाइनाइट तक। अगर जब कभी भी इनफाइनाइट तक है प्लस प्लस लगा है तो पहले हमें इनके दो ऐसे फैक्टर बनाने हैं, ठीक है? तो देखिए आप यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई बाय टू अगर मैं करता हूँ तो सिक्स आता है। देखो एक्स को मल्टीप्लाई बाय वाई किया गया तो ए आया, जो कि वहाँ पे दिखाया गया था कि कैसे होगा। तो उसी कॉन्सेप्ट को हम यूज़ करेंगे तो उसको हम ट्रिक बोल देते हैं, क्योंकि अब हमें वो पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो पूरा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझे पता है अल्टीमेटली जो फाइनल रिज़ल्ट आएगा यही आएगा। तो हम यही डायरेक्ट कर लेते हैं, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा और थ्री माइनस टू वन, यानी इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाइड करना चाहिए, सेटिस्फाइड कर रहा है। तो इट मीन्स कि प्लस की वैल्यू अगर होगी तो वो थ्री हो जाएगी, माइनस अगर होगा तो टू हो जाएगा। यहाँ पे क्या है, प्लस है तो इसका आंसर थ्री हो जाएगा। अगर ये माइनस माइनस लिखा होता तो इसका आंसर टू हो जाता। और क्यों होता है ये मैंने आप लोगों को समझा दिया। ऐसे जैसे अब इसका आंसर देना हो, लिखा हुआ है root thirty plus root thirty plus root thirty plus dot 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 infinite तक, अगेन प्लस है तो हम क्या करेंगे, सिक्स मल्टीप्लाई बाय फाइव और सिक्स माइनस फाइव वन होता है, यानी वन के डिफरेंस में हमें फैक्टर जानना है, तो सिक्स फाइव जा थर्टी और सिक्स माइनस फाइव वन, तो यहाँ पे प्लस है तो इसका आंसर सिक्स, यानी ओरली किया जा सकता है इसको। नेक्स्ट देखते हैं, अब मान लीजिए ये क्वेश्चन आ गया 272 प्लस 272 ऐसे इनफाइनाइट तक लिखा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, देखो अब ये जैसे थोड़ा सा बड़ा फैक्टर हो गया, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा फैक्टर हो गया, तो आप ऑप्शन का भी हेल्प ले सकते हो। ऑप्शन देखिए तो यहाँ पे एक ये दो वैल्यू ऐसी दिख रही हैं जो कि आपस में आ, वन का डिफरेंस है, ठीक है, वन का डिफरेंस है, तो मैं एक बार इनको मल्टीप्लाई करके देखता हूँ क्या 272 होता है, तो बिल्कुल 76 जा कितना हो जाएगा 102 और 17 वन जा 17 और 10, यानी ये हो रहा है, तो इट मीन्स यही आपकी सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मान लीजिए जैसे बड़ी वैल्यू आ जाती है ऑप्शन, इसलिए मैंने बताया क्योंकि वहाँ पे आप नए एक के डिफरेंस में आप फैक्टर को सर्च कर पाओ, ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा समय लग जाए, तो उससे अच्छा है आप ऑप्शन देखिए, वहाँ पे दो ऐसे नंबर्स मिल रहे हैं जो एक के डिफरेंस में है, तो उनको आप ट्राई करके मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, अगर वही नंबर आ रहा है तो I am sure अगर प्लस होगा तो बड़ी वैल्यू, माइनस होगा तो छोटी वैल्यू कर देंगे। मान लो ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि what is the value of two plus under root two plus under root two, तो यहाँ पे थोड़ा सा इसको मॉडिफाई कर दिया गया है, ठीक है, यानी ये अभी तक जो हम करते आए हैं वही है, जिसको अगर हम ब्रेक करेंगे तो टू वन जा टू और टू माइनस वन, ये दोनों कंडीशन तो सेटिस्फाइड कर रही है, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस है तो यानी टू हो जाएगा, और यहाँ ऑलरेडी प्लस लगा हुआ है तो टू प्लस टू कितना हो जाएगा, फोर, इसका आंसर फोर हो जाएगा। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन अगर आप लोगों को पता है, जब फार्मूले पता रहेंगे, कैसे ट्रिक बनती है वो पता रहेगा, तो बहुत आसानी से आप ज़िंदगी भर याद रहेगा, भूलोगे नहीं। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे देखिए माइनस आ गया, ठीक है, माइनस के लिए क्या दिया हुआ है, देखो यहाँ पता है seven multiply by six, seven six या फोर्टी टू होता है, माइनस है यानी सिक्स हो जाएगा, कुछ सोचना ही नहीं है, माइनस माइनस इनफाइनाइट तक है, बस ये ध्यान देना है, इनफाइनाइट होना चाहिए।
अब इस क्वेश्चन को करना है तो इस क्वेश्चन भी आप वही करोगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपका काम नहीं करेगा। क्यों नहीं काम करेगा? क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन में ऐसे नहीं, क्योंकि ये डिवाइड कोई एक सीरीज नहीं पूछी गई है। तो यहाँ पे देखिए 210 अगर हम देखें तो 14 मल्टीप्लाई बाय 15 होता है, तो 15 फोर जा 60 तो 210 हो जाएगा। इसको आप ब्रेक करोगे तो कितने में ब्रेक होगा? तो ये आपका 13 मल्टीप्लाई बाय 12 हो जाएगा। देखिए ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स होता है और ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व थ्री फिफ्टीन। तो हमें दोनों पता चल गए, यानी एक के डिफरेंस है और इनका मल्टीप्लाई ये आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे प्लस है तो इसलिए हम क्या ले लेंगे, यानी बड़ी वैल्यू ले लेंगे जो कि ग्रेटर वैल्यू क्या है फाइव, और यहाँ पर छोटी वैल्यू लेंगे यानी ट्वेल्व, तो यहाँ फिफ्टीन बाई ट्वेल्व, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। तो आपको पता है कि देखिए ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व एंड यहाँ पर आप जाएंगे तो थ्री ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व, यानी सी ऑप्शन हो जाएगा आपका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये दे रखा है कि अंडर रूट फिर cube root zero point zero zero four zero nine six. ये जो क्यूब होता है सिक्सटीन का क्यूब होता है, four zero nine six sixteen का क्यूब होता है। तो हम क्या करेंगे, इसको लिख देंगे, यानी ये अब इसका हम क्यूब निकाल लेंगे, यानी under root zero point one six हो जाएगा। और जीरो पॉइंट वन सिक्स हुआ तो अब आपको पता है कि इसका स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फोर, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। लिखा हुआ है two point three multiply by two point three multiply by two point three minus one divide by two point three multiply by two point three plus two point three और प्लस वन लिखा हुआ है। तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो देखिए इस क्वेश्चन ये थोड़ा सा हटके है अभी तक जैसे कर, करते चले आ रहे थे क्वेश्चन को। इसको मैं ऊपर वाले क्वेश्चन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि 2.3 क्यूब माइनस वन क्यूब, नीचे यहाँ पे देखिए ये दो बार है तो इसलिए मैं लिख दूंगा 2.3 स्क्वायर, यहाँ प्लस लगा है, प्लस ये आपका 2.3 ही है और ये प्लस वन है। तो देखिए यहाँ पर आपको एक आइडेंटिटी दिखेगी, वो आइडेंटिटी कौन सी है? देखिए a cube minus b cube का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, मैं अगर आपसे पूछूं तो आप कहोगे a minus b under a square plus a b plus b square, ठीक है, ये फार्मूला होता है। और यहाँ पर नीचे देखिए तो ये जो 2.3 स्क्वायर लिखा हुआ है, ठीक है, सॉरी 2.3 स्क्वायर मल्टीप्लाई प्लस 2.3, इसको अगर मल्टीप्लाई बाय वन कर दें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये जो ए बी का जो फॉर्म है वो बन जाएगा और प्लस वन, तो यानी ये अल्टीमेटली यही लिखा है। यानी अगर हम इसको लिखें तो क्या लिख सकते हैं, direct 2.3 minus one a minus b हो गया, इसको हम लिख देंगे 2.3 square plus 2.3 multiply by one और प्लस वन का स्क्वायर, नीचे भी वही लिखा है 2.3 square plus 2.3 multiply by one और प्लस वन का स्क्वायर।
तो ये चीज़ आपस में कट जाएगी, बचेगा क्या? 2.3 माइनस वन। तो अगर हम 2.3 से माइनस वन करेंगे तो क्या आएगा? सिंपल सा 1.3 आएगा। देखो जब आपको ये आइडेंटिटी दिखे तो आप ये मत करिए, यानी जो वैल्यू है वो वैल्यू को ना लिखो, सीधा आप फार्मूले को लिखो, ठीक है। जैसे अगर इस फार्मूले को फार्मूले के अकॉर्डिंग करते तो ये इतना लिखना नहीं पड़ता। देखा आपने a cube minus b cube है, नीचे आपने देखा क्या, इसको आप पूरा ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, ठीक है। तो आप जब देखेंगे a cube minus b cube, नीचे आपने देखा ए स्क्वायर, ठीक है, यहाँ आप उसको लिख सकते हो प्लस ए बी और plus b square. A cube minus b cube को अगर आप ओपन करोगे तो क्या हो जाएगा, ए माइनस बी, और यहाँ पर a square plus a b plus b square, और नीचे भी वही लिखा हुआ है a square plus a b plus b square. तो ये कैंसिल आउट, ये थोड़ा सा आसान हो जाएगा लिखना 2.3 2.3 माइनस वन ऐसे करके लिखने से, ठीक है। तो इसलिए अब आप इसको बहुत आसानी से, जैसे आप और ये भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जब आप देखोगे तो ए माइनस बी पता है ऊपर नीचे कट जाएगा तो सीधा आपने देखा ए माइनस बी बचने वाला है, ए टू पॉइंट थ्री है और बी वन है, तो आप जब प्रैक्टिस करोगे तो ये मुश्किल से दो तीन सेकंड के क्वेश्चन होते हैं, ये ओरली हो जाएंगे। बस आप प्रैक्टिस करते रहिए और मेरे साथ बने रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे क्या बताना है हमें, the value of under root minus under root three plus under root three plus eight root seven plus four under root three. अगर मैं इस पोर्शन को अलग लिख लेता हूँ पहले समझाने के लिए, under root seven plus four under root three, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, four plus three plus two into two into root three, ठीक है। ये मैंने क्यों लिखा, ये आप जब करोगे बार बार प्रैक्टिस तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखिए मैंने इसको क्या किया, इसको मैंने a प्लस बी का होल स्क्वायर में इसको ब्रेक कर दिया। देखिए ये टू का स्क्वायर हो गया, ये अंडर रूट थ्री का स्क्वायर हो गया, plus two into two into root three. ये जैसे यहाँ मैंने देखा मुझे ये आइडिया पता चल गया। अब हम क्या करेंगे, तो हमें पता चल गया कि ये किसका है, टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर है। तो जैसे ही इस स्टेप पे लिखेंगे, यानी मैं लिखूं minus under root three plus under root three plus, अब यहाँ पर एट लिखा हुआ है, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है, अंदर हम लिख देंगे two plus under root three का होल स्क्वायर, ये मैं लिख दूंगा। और जैसे ही होल स्क्वायर लिखा है तो ये स्क्वायर इस स्क्वायर रूट को कैंसिल आउट कर देगा, तो क्या बचेगा, under root minus under root three plus under root three plus, इसको अंदर हम मल्टीप्लाई करा सकते हैं, एट टू जा सिक्सटीन, ठीक है, और eight root three plus eight root three लिख सकते हैं। ठीक है, जैसे मैंने ये लिखा, अगेन मुझे दिख गया फिर से कि यहाँ पे ये क्या हो सकता है, टू फोर जा एट और ये रूट थ्री, तो हम इसको फिर से लिख सकते हैं उसी तरीके से, यानी minus under root three plus under root three, ये रूट थ्री जो है इसको हम ऐसे लिख देते हैं, रूट थ्री का होल स्क्वायर, ये जो थ्री लिखा हुआ है, प्लस फोर का होल स्क्वायर, ठीक है, plus two into four into root three. अब आप देख सकते हैं कि ये फिर से अगेन ए प्लस बी के होल स्क्वायर के आइडेंटिटी फिर से बन गई। और अब की बार आइडेंटिटी क्या है, फोर प्लस रूट थ्री, तो हम इसको फर्दर लिख लेंगे minus under root three plus, इसको मैं लिख देता हूँ four plus under root three का होल स्क्वायर। अगेन ये स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा ये। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ माइनस रूट थ्री है तो मैंने लिख दिया माइनस रूट थ्री प्लस यहाँ पर ये क्या बचेगा, जब स्क्वायर रूट हट गया तो सिर्फ प्लस बचा, four root four plus root three बचा, ठीक है। अब आपको पता है कि ये प्लस फोर रूट थ्री है और प्लस रूट थ्री है और ये माइनस रूट थ्री है, कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या, अंडर रूट फोर, और ये इसका आंसर टू हो जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से मिलेंगे surds and indices के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को लेकर के और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखेंगे, जो आए हुए क्वेश्चन है उसको सॉल्व कराएंगे। तब तक के लिए बाय बाय। अगर ये वीडियो समझ में आया है, आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।